हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के कोर्ट केस का आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, आज की हियरिंग का आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि आपको मालूम है पिछली हियरिंग में जज के द्वारा बोला गया था कि अगर फिर से आयोग की तरफ से कोई एडवोकेट प्रेजेंट नहीं होते हैं तो उस दिन की हियरिंग को, यानी आज की हियरिंग को फाइनल हियरिंग माना जाएगा और एक तरफा फैसला सुना दिया जाएगा। ये बात आपको मालूम है, यानी कि आज फाइनल हियरिंग होने वाली थी। तो अब बात आती है कि अब क्या हुआ आज, क्या आज फाइनल हियरिंग हो गई, क्या ऑर्डर आ गया, क्या उम्मीदवारों की जीत हो गई और अब एग्ज़ाम अभी नहीं होगा, आखिर क्या हुआ आज की हियरिंग में? तो फ्रेंड्स, आपको मालूम है, मैं अभी दिन में बताया था कि आज हियरिंग काफ़ी लंबा चला है, यानी कि आज एडवोकेट प्रेजेंट हुए थे, मेन एडवोकेट तो प्रेजेंट नहीं हुए थे, जूनियर एडवोकेट प्रेजेंट हुए थे, अवस्थी जी प्रेजेंट नहीं हुए थे, ठीक है, यानी सीनियर एडवोकेट तो प्रेजेंट नहीं हुए थे, बट जूनियर एडवोकेट प्रेजेंट हुए थे, ठीक है फ्रेंड्स। और वहाँ पे क्या हुआ, हियरिंग काफ़ी लंबा चला है। तो आयोग की तरफ से क्या कहा जा रहा है, आयोग की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम एग्ज़ाम में और देरी नहीं कर सकते हैं कि हम इन्हें मौका दें फिर से, हमारा प्रोसेस आगे बढ़ते जा रहा है, हम इनके लिए रोक नहीं सकते हैं। जैसा कि सेम आरआरबी ग्रुप डी के केस में हुआ था, आप लोगों ने न्यूज़ देखा होगा और अगर आप लोग उस चीज़ से जुड़े हुए हैं तो आप लोग को मालूम होगा, वहाँ भी सेम यही सिचुएशन हुआ था। तो वहाँ पर क्या हुआ था, जो कैंडिडेट्स के एडवोकेट थे वो सही से अपनी बातें नहीं रख पाए थे। जो उन्हें मेन रीज़न देना था कि same photo same signature NTP से एक्सेप्ट हुआ था तो इसमें क्यों एक्सेप्ट नहीं होगा, वो क्या कर दिए, वो ये रीज़न दे दिए, बोलने लगे कि ये छोटा एग्जाम है, ग्रुप डी की वैकेंसी है तो इसमें ज़्यादा स्क्रूटनाइज नहीं होना चाहिए, इसमें थोड़ा छूट देना चाहिए, जो कहीं भी कहीं से भी ये लॉजिक सही नहीं बैठता है, ठीक है। तो वो लोग केस हार गए। लेकिन आज क्या हुआ फ्रेंड्स, आज आपको मालूम है आयोग अपनी बात कह रहा है, कैंडिडेट्स अपनी बात कह रहे हैं। कैंडिडेट्स ने दो केस एक्स्ट्रा फाइल कर दिए हैं, ठीक है, यानी कि दो रिट और फाइल हो गए हैं और एक पीआईएल भी फाइल हो गया है, ठीक। तो यहाँ पे क्या हुआ है फ्रेंड्स, आज भी यही बात हुआ है, जज साहब ये बोल रहे हैं कि हम ऐसे अलग-अलग केसेस को नहीं देख सकते हैं, सभी केसेस को एक में मर्ज करना पड़ेगा, ठीक है। और कैंडिडेट्स क्या चाहते हैं कि उन्हें केवल 4-5 दिन का ही मौका मिल जाए, एक केस से चाहे दो केस से, किसी भी केस से बस वो मौका चाहते हैं, यानी दोबारा फॉर्म भरने, फॉर्म अप्लाई करने का मौका चाहते हैं। और एक तरफ से आयोग कह रहा है कि हम मौका नहीं देना चाहते हैं क्योंकि हमारा प्रोसेस इससे लेट हो जाएगा और हम 24 अगस्त को ही एग्जाम कराना चाहते हैं, ठीक, आयोग ये बोला। अब उसके बाद अभी आपको मालूम एक दूसरा न्यूज़ चल रहा है, अभी आप देखेंगे न्यूज़ मीडिया वगैरह साइट पे तो बताया जा रहा है कि एडमिट कार्ड बहुत जल्द जारी हो सकता है, यानी आज या कल कभी भी जारी हो सकता है। यानी उनके अकॉर्डिंग ये कहा जा रहा है कि एग्जाम जो है 24 अगस्त को ही होगा। शायद उनको कोर्ट केस के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि आपको मालूम मीडिया वालों को बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होता है, बट फिर भी न्यूज़ फैलाते रहते हैं, ठीक। ऐसा हमेशा होता है किसी भी एग्जाम को लेकर के, किसी भी वैकेंसी को लेकर के, ठीक है फ्रेंड्स। तो उनके अकॉर्डिंग ये है कि एडमिट कार्ड आज भी आ सकता है, कल भी आ सकता है, कभी भी मतलब बहुत जल्द आ सकता है, वो कहना ये चाहते हैं। लेकिन आपको मालूम अभी कोर्ट में केस चला। तो फ्रेंड्स आज का जो फाइनल बात ये हुआ है कि आज भी जो क्या हुआ है कि आज जब एडवोकेट प्रेजेंट हो गए हैं तो एडवोकेट की तो जो जज साहब कहे थे कि अगर प्रेजेंट नहीं होते हैं तो हम एक तरह फैसला सुना देंगे, तो जब प्रेजेंट हो गए तो आज फैसले की बात नहीं आ पाई, यानी कि फिर से नई डेट मिल गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, फिर से नई डेट मिल गई है, वो डेट मिला आपको 18 अगस्त का।
अब 18 अगस्त का डेट मिला है। अब इसमें ये सोचने वाली बात है, अब कोर्ट केस की वजह से एडमिट कार्ड रुकेगा या फिर एडमिट कार्ड आएगा 24 अगस्त के लिए ही, ठीक है। तो अभी फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जिनका फॉर्म एक्सेप्ट हो चुका है, जो फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, वो 24 अगस्त को ही मान के तैयारी करें। मैं बार बार कहता हूँ कि अगर आप तैयारी किए रहेंगे पहले से तो आपको नुकसान नहीं कर जाएगा, ठीक है। आप अभी 24 अगस्त को ही मान के चले, लेकिन फिर भी आपको वेट करना पड़ेगा। हो सकता है कोर्ट केस जब तक खत्म ना हो जाए तब तक एडमिट कार्ड न दें, या फिर एडमिट कार्ड देने के बाद भी पोस्टपोन कर दें, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी आपको लेकिन इन सब चक्कर में नहीं पड़ना है। जिनका फॉर्म अप्लाई हो चुका है, एक्सेप्ट हो चुका है, वो चौबीस अगस्त को ही टारगेट करें, और जिनका एक्सेप्ट नहीं हुआ वो कोर्ट केस का वेट करें। अब अट्ठारह तारीख की हियरिंग का वेट करें, देखिए उस दिन क्या होता है, क्या उस दिन फाइनल ऑर्डर आ पाता है या फिर नहीं आ पाता है। तो अभी के अकॉर्डिंग यही कहा जा सकता है फ्रेंड्स, अभी किसी की जीत हार नहीं हुई है, अभी उम्मीद बरकरार है। अभी कैंडिडेट्स के एडवोकेट अब तक भी कह रहे हैं कि जीत कैंडिडेट्स की ही होनी है, यानी उनके अकॉर्डिंग ये कहा जा रहा है कि कैंडिडेट्स को मौका जरूर मिलेगा। तो इस हिसाब से कहा जाता है एग्जाम पोस्टपोन भी हो सकता है। लेकिन अभी तक जब आयोग से कोई कंफर्मेशन नहीं मिला है पोस्टपोनमेंट को लेकर के, आयोग की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम अपना प्रोसेस और अधिक लेट नहीं कर सकते हैं। बीस तारीख को एग्जाम कराने वाले थे, लेकिन मुहर्रम की वजह से उसे टाल दिया गया चार दिन के लिए। आपको मालूम पहले मुहर्रम उन्नीस तारीख को होने वाला था, लेकिन शायद उसका डेट चेंज होकर बीस तारीख को हो गया, बीस अगस्त को हो गया। यही कारण है कि बीस अगस्त का एग्जाम अब चौबीस अगस्त को कराया जा रहा है, और यही कारण है बहुत ज़्यादा गैप नहीं दिया गया, क्योंकि आपको मालूम बाईस को रक्षाबंधन है, तेईस को तत्काल कराना सही नहीं रहता, इसलिए चौबीस को एग्जाम करा रहे हैं, ठीक है। और सितंबर में भी कराना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि सितंबर में जो स्कूल्स वगैरह ओपन हो जाएंगे तो स्कूल में जो आपके वीकली सिक्स डेज होते हैं वो नहीं मिल पाएंगे आसानी से, तो फिर संडे का एग्जाम कराना मजबूरी हो जाएगा। जबकि आपको मालूम है जैसे गवर्नमेंट चेंज हुई तब से एग्जाम डेट चेंज हो गया है, तब से संडे के बजाय नॉर्मल डे पे एग्जाम कराए जा रहे हैं, ठीक है। तो अभी अगस्त में छुट्टी चल रहे हैं और पाँच सितंबर से स्कूल खुलने वाले, तो वहाँ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो इसको देखते हुए ये भी लगता है कि आपका एग्जाम चौबीस अगस्त को ही अपने टाइम पर बिल्कुल मतलब सही से हो सकता है, लेकिन फिर भी कोर्ट केस चल रहा है उसके बारे में कोई नहीं जानता है। आप लोग अट्ठारह तारीख का वेट करें, देखें वहाँ पर क्या होता है, लेकिन आप लोग प्रिपरेशन भी इसके साथ करते रहें। टारगेट चौबीस अगस्त को ही मान के चले, चौबीस का बीस को ही मान के चले, क्योंकि आपका कुछ एक्स्ट्रा दो तीन दिन बच जाएगा तो आपके रिवीजन में काम आएगा, ठीक है। आप जिस स्पीड से पहले प्रिपरेशन कर रहे थे बीस तारीख को मान के, उसी स्पीड से अभी भी प्रिपरेशन करते रहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।